ओलंपिक में खिलाड़ी कपिल परमार ने इतिहास रच दिया है। दरअसल जूडो में मेडल जीतने वाले वो पहले भारतीय खिलाड़ी खिलाड़ी बन चुके हैं और ब्रॉन्ज मेडल जीतने पर उन्होंने बंसल न्यूज से खास बातचीत भी की। उन्होंने कहा कि अगली बार मेडल का कलर जरूर बदलेगा। तो पीएम मोदी से गोल्ड मेडल लाने का वादा भी किया है और वादे को पूरा करने के लिए वो पूरी कोशिश करेंगे, ये बात भी उन्होंने कही। तो आज खास तौर पर उनका सम्मान किया गया। खेल मंत्री विश्वास सारंग ने उनका सम्मान किया और भोपाल वो लौटे हैं। उनसे खास बातचीत की हमारे संवाददाता ने, आपको सुनवाते हैं।
पैरालंपिक में Madhya Pradesh के सीहोर के कपिल परमार ने जूडो में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है और देश के लिए, Madhya Pradesh के लिए सम्मान की बात है। आ, कपिल जी, कितनी मेहनत है आपकी सालों की जो अब आपको एक मेडल के रूप में यहाँ पर नजर आ रही है और माता पिता, कोच सबकी मेहनत यहाँ पर सफल होती हुई नजर आ रही है।
मैम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि ब्लाइंड में और पैरा में एक मेडल आया है और जो कि इतिहास रच दिया। नरेंद्र मोदी जी ने भी ये बताया है हम लोगों को कि आपको पता नहीं आपने क्या हिस्ट्री क्रिएट कर दी है। मेरे से और कोच साहब से हम लोगों से बात की, हम लोगों से मोटिवेट किया हम लोगों को, और जाने से पहले भी फ़ोन लगाया, मेडल आया उसके बाद भी फ़ोन लगाया और अपने पीएम हाउस पे मिले और ख़ासकर मुझसे ज़्यादा बात की, मुझसे और शीतल देवी से, हम दोनों पे ज़्यादा फोकस था उनका। हमने ये देखा कि
जी, आपने कहा कि आप हल्के से चूके हैं, लेकिन अगले साल आप ज़रूर गोल्ड मेडल जीत कर लाएंगे और ये जो मेडल है इसका कलर आप ज़रूर चेंज करेंगे।
बिल्कुल मैम, वादा किया है मोदी जी से तो वो वादा निभाएंगे, अपना हंड्रेड परसेंट देंगे। चार साल है अभी हमारे पास, दो हज़ार अट्ठाईस में है यूएस में ओलंपिक, उसमें ज़रूर।
आपने कभी लोगों के साथ जब छोटे से हादसे होते हैं, निराश हो जाते हैं, उनका जो मोरल है वो डाउन हो जाता है, आप क्या कहेंगे? आपके लिए ये जो चीज़ें हैं किस तरीके से आपने इनको फेस किया और आप ज़िंदगी में आगे बढ़े और इस तरीके से जो सफलता है वो अब सबके सामने है और आप लोगों के लिए एक प्रेरणा भी बन रहे हैं।
मैंने कभी हार नहीं मानी ज़िंदगी में, हर दौर आया हो, उतार चढ़ाव तो ज़िंदगी में चलता रहता, पर मैंने कभी हार नहीं मानी, इसीलिए आज मैं इस पोजीशन में खड़ा हूँ मैम। तो सभी को धन्यवाद बहुत बहुत।
आ, सर, आ, किस तरीके से ट्रेनिंग और कपिल की प्रतिभा जो आज यहाँ पर इस मुकाम तक पहुंची और उन्होंने वादा किया है कि अब गोल्ड ज़रूर लेकर आएंगे।
देखिए, ऐसा है कि कपिल के अंदर एक सबसे बड़ी बात है वो जुझारूपन है। वो जुझारूपन है जो आ, हर खिलाड़ी में नहीं होता, क्योंकि जब आप कोई भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करते हैं तो उसके लिए आपको एक, एक जज्बा, एक जलाल अंदर होना चाहिए। जब तक आपके अंदर वो नहीं है तब तक आप कुछ नहीं कर पाएंगे।
कपिल ने इतिहास रच दिया है और आज गोल्ड पैरालंपिक में जूडो में ब्रॉन्ज मेडल जीता है और अब यही उनका कहना है कि अब उन्होंने जिस तरीके से पीएम नरेंद्र मोदी से वादा किया है कि वो अब ब्रॉन्ज मेडल लाए हैं, लेकिन अगली बार वो जरूर गोल्ड मेडल लेकर आएंगे। कैमरा पर्सन पुरुषोत्तम मिश्रा के साथ रंजना दुबे, बंसल न्यूज, भोपाल।